नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
खतियानी जोहार यात्रा का दूसरा चरण मकर संक्रांति बाद। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा मकर संक्रांति के बाद शुरू होगी। अब तक की तैयारी के मुताबिक सीएम सोरेन 17 जनवरी या इसके आसपास के किसी दिन से यात्रा की शुरुआत करेंगे। वह मुख्य रूप से उत्तरी और दक्षिणी छोटा नागपुर के अलावा कोल्हान के जिले में रोड शो और जिला स्तरीय समीक्षा करेंगे। जानकारी के अनुसार सरायकेला, कोडरमा, चाईबासा का कार्यक्रम बन गया है। इस दौरान niyojan niti को लेकर मुख्यमंत्री सरकार का रोड मैप भी रख सकते हैं। बता दें, खतियानी जोहार यात्रा के दौरान मुख्यमंत्री जिलों का भ्रमण कर वास्तु स्थिति से अवगत होंगे। वह जिला में औचक निरीक्षण के अलावा जनसभा को संबोधित भी करेंगे। कानून व्यवस्था की उच्च स्तरीय समीक्षा के दौरान कमियों पर अधिकारियों को फटकार भी सुननी पड़ सकती है। वहीं इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ कल्याणकारी योजनाओं के लाभुकों से रूबरू होकर फीडबैक भी लेंगे। ज्ञात है कि मुख्यमंत्री ने बीते 8 दिसंबर को गढ़वा और पलामू से खतियानी जोहार यात्रा की शुरुआत की थी। Jharkhand सरकार ने ठंड से बचाव के लिए दी सलाह। Jharkhand में कोरोना वायरस के संक्रमण के आहट के बीच स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट हो गया है। विभाग ने ठंड से बचाव के लिए भी सलाह की जानकारी दी है। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Jharkhand की ओर से इस संबंध में बाकायदा एक विज्ञापन जारी किया गया है, जिसमें लोगों को बताया गया है कि ठंड से बचाव के लिए उन्हें क्या-क्या उपाय करने चाहिए। Jharkhand स्वास्थ्य मिशन की ओर से जारी सलाह में कहा गया है कि जरूरत न हो तो ठंड में घर से बाहर निकलने से बचे, खासकर बुजुर्गों एवं बच्चों को बेवजह बाहर न जाने दे। घर में और घर के बाहर पर्याप्त गर्म कपड़े पहन कर रखें। दस्ताने, जूते, मोजे, टोपी या मफलर का इस्तेमाल जरूर करें। खतियानी महाजुटान में बोले जयराम महतो, संस्कृति की रक्षा के लिए आना होगा आगे। सरायकेला के सिनी स्थित वार्षेणी प्लस टू उच्च विद्यालय के पास मैदान में शनिवार को झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति की ओर से खतियानी महाजुटान कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस अवसर पर बतौर मुख्य अतिथि टाइगर जयराम महतो, विशिष्ट अतिथि के रूप में माटी क्रांतिकारी चित्रकार महावीर शाही महतो और समाज सेवी अमित महतो उपस्थित थे। बता दें, शहीदों को श्रद्धांजलि देकर महाजुटान कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। इसके बाद जयराम महतो ने स्कॉर्पियो की छत पर खड़े होकर महाजुटान में उपस्थित लोगों के हक और अधिकार की लड़ाई के लिए बिगुल फूका। उन्होंने कहा है कि यदि हम सभी Jharkhand की माटी, भाषा और संस्कृति की रक्षा के लिए आगे नहीं आएंगे तो आने वाले पीढ़ी का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। पुरानी पेंशन को मिला समर्थन, एक लाख से अधिक आवेदन। राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली के तहत आने वाले सभी कर्मचारियों को पुरानी पेंशन योजना के तहत लाने की Jharkhand सरकार की कवायद को राज्य कर्मियों ने भी पूरा समर्थन दिया है। भविष्य निधि निदेशालय के ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक एक लाख एक हज़ार चार सौ बारह राज्य कर्मियों कर्मचारी पोर्टल पर इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं।
बता दें, Jharkhand में एक दिसंबर 2004 के बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मचारी नई पेंशन योजना के दायरे में हैं। इसके तहत आने वाले एक लाख चौदह हज़ार तीन सौ छब्बीस कर्मचारियों को Jharkhand सरकार ने पुरानी और नई पेंशन योजना में से किसी एक का विकल्प चुनने के लिए कहा है। भविष्य निधि निदेशालय ने इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम समय सीमा इकतीस दिसंबर तक रखी है। कोरोना को लेकर Jharkhand me rajniti शुरू। Jharkhand में राजनीति करने का कोई भी मौका नेता चूकते नहीं है। अब जब कोरोना के वेरिएंट ओमिक्रोन के नए सब वेरिएंट बी एफ सात से संक्रमण बढ़ने की संभावना है, तो इधर कोरोना के बहाने राजनीति भी तेज हो गई है। बता दें, शुक्रवार को जैसे ही Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया से पिछले कोरोना काल का 110 करोड़ रुपए की मांग की, वहीं भारतीय जनता पार्टी ने पिछले पाँच वर्षों में एनएचएम के तहत राज्य में स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर बनाने के लिए मिली राशि का जिक्र करते हुए कहा है कि भारत सरकार ने सात हज़ार नौ सौ छियासठ करोड़ राशि दी, जिसमें से सिर्फ चार हज़ार छः सौ अस्सी करोड़ की खर्च हुई, बाकी का लगभग तैंतीस सौ करोड़ रुपए खर्च नहीं हुआ। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता सरोज सिंह यहीं नहीं रुके। उन्होंने कहा है कि कोरोना के पहले लहर में भी भारत सरकार ने दो सौ पचासी करोड़ रुपए, दूसरे लहर में दो सौ सत्ताईस करोड़ और तीसरे लहर की संभावना को देखते हुए एक सौ निन्यानवे करोड़ रुपए Jharkhand को दिए हैं। सरोज सिंह ने कहा है कि कोरोना काल के दौरान वेंटिलेटर, वैक्सीनेशन से लेकर सभी सुविधाएं केंद्र सरकार ने दी, तो Jharkhand सरकार ने राज्य के लोगों के लिए क्या दिया। Ranchi में T twenty blind cricket world cup का हीरो सुजीत मुंडा का स्वागत। Blind T twenty world cup trophy उठाने के बाद भारतीय टीम के सदस्य के ऑलराउंडर सुजीत मुंडा अपने घर Ranchi लौट आए हैं। Ranchi लौटने के बाद सुजीत का लगातार स्वागत किया जा रहा है। पूरे टूर्नामेंट में शानदार प्रदर्शन करने वाले सुजीत भी विजेता के तौर पर होने वाले एहसास के बेहद उत्साहित हैं। वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाना हर खिलाड़ी का एक सपना होता है। बता दें, blind T twenty world cup की ट्रॉफी उठाने का सपना पूरा करने के बाद टीम इंडिया के ऑलराउंडर सुजीत मुंडा अपने घर लौट आए। उनकी इस सफलता से उनकी पत्नी अनीता तिग्गा और परिवार वाले भी बेहद खुश हैं और उत्साहित नजर आ रहे हैं। बता दें, बेंगलुरु के चिन्नास्वामी स्टेडियम में फाइनल मैच को याद कर सुजीत बेहद उत्साहित होते हैं, लेकिन अगले ही पल अपनी ज़रूरतों को लेकर मदद की मांग सरकार के सामने भी रखते हैं। परिवार वाले सुजीत के लिए एक सरकारी नौकरी और पक्का का मकान की मांग कर रहे हैं, ताकि उनके प्रदर्शन के अनुसार उन्हें सम्मान दिया जा सके। जमशेदपुर में गोकशी के आरोप में दो गिरफ्तार, सत्रह गाय का रेस्क्यू। Jharkhand पुलिस ने दो लोगों को गोकशी के आरोप में पकड़ा है। इनके पास से भारी मात्रा में ब्रीफ बरामद किया गया। ईस्ट सिंहभूम जिले में पुलिस ने गोकशी और गाय का मीट बेचने के आरोप में दो लोगों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने 500 किलोग्राम ब्रीफ भी मौके से पकड़ा है। पुलिस ने गोवाली थाना अंतर्गत हल्दी कोपर इलाके में छापेमारी की। शुक्रवार को इस छापेमारी के दौरान पुलिस ने तीन ग्राहकों को भी पकड़ा। पुलिस ने यहां से सत्रह गायों को भी रेस्क्यू कराया है। Jharkhand में गोकशी और उनके मीट बेचने पर प्रतिबंध है।
Sub junior national rugby championship में Jharkhand उप विजेता। गुजरात के गांधीनगर में आयोजित sub junior national rugby championship में Jharkhand बालक वर्ग की टीम उप विजेता बनी है, जबकि बालिका वर्ग की टीम को पांचवा स्थान प्राप्त हुआ। ज्ञात हो कि Jharkhand टीम के बालक वर्ग में खूंटी के आठ खिलाड़ी शामिल किए गए थे। Jharkhand टीम में शामिल जिले के खिलाड़ियों के शानदार प्रदर्शन के बदौलत Jharkhand की team sub junior national rugby championship 2022 के उप विजेता का खिताब अपने नाम किया। Jharkhand की टीम ने पहले अपनी लीग मैच में उत्तराखंड को 20-0 से, वहीं उत्तर प्रदेश को 35-0 से तथा कर्नाटक को 35-0 से पराजित किया। खूंटी में दो से चलेगा वाहन चेकिंग अभियान। डीसी शशि रंजन द्वारा जारी आदेश के आलोक में जिले भर में यातायात नियमों का पूर्ण पालन सुनिश्चित करने और सड़क दुर्घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए पदाधिकारी की प्रतिनियुक्ति कर दी गई है। साथ ही जिले भर में विशेष जांच अभियान चलाए जाने का निर्देश दिया गया। बता दें, जिला प्रशासन ने यह कदम जिले के विभिन्न क्षेत्रों में दोपहिया, चारपहिया व भारी वाहन चालकों द्वारा यातायात नियमों का उल्लंघन करते हुए वाहन का परिचालन करने के कारण होने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के उद्देश्य से उठाया। खूंटी में इन दिनों आकस्मिक सड़क दुर्घटना से जान माल की क्षति हो रही है। इसके मद्देनजर दो से सात जनवरी तक दोपहिया, चारपहिया और भारी वाहनों के लाइसेंस, वाहन कागजात, हेलमेट, सीट बेल्ट आदि की जांच करने हेतु पदाधिकारियों को स्टैटिक दंडाधिकारी के रूप में प्रतिनियुक्त किया गया है। राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण फुटबॉल प्रतियोगिता 26 से। राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री आमंत्रण कप फुटबॉल प्रतियोगिता 26 दिसंबर से शुरू होगी। मोराबादी के बिरसा मुंडा स्टेडियम और मंदिर मैदान में सभी प्रतियोगिताएं होंगी। इसमें जोनल स्तर में आयोजित प्रतियोगिता के विजेता और उपविजेता महिला व पुरुष वर्ग की 16 टीमें भाग ले रही हैं। प्रतियोगिता में कुल दो सौ अठासी खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं। कोरोना को लेकर भारत में अलर्ट, चीन में 20 दिन में 25 करोड़ संक्रमित। देश में कोरोना के खतरे को देखते हुए केंद्र सरकार अलर्ट पर है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्य सरकारों को लेटर भेजकर कहा है कि आने वाली चुनौतियों के लिए पहले से तैयार रहे। मंत्रालय ने सभी राज्यों को ऑक्सीजन की सप्लाई और वेंटिलेटर को दुरुस्त रखने का निर्देश दिया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा है कि चीन, जापान, साउथ कोरिया, हांगकांग और थाईलैंड से आने वाले यात्रियों के लिए आरटीपीसीआर टेस्ट जरूरी होगा। बता दें, चीन में कोरोना से हालात बेकाबू हो गए हैं। एक विदेशी टीवी के अनुसार चीन की नेशनल हेल्थ कमीशन के हवाले से बताया गया है कि मंगलवार को वहां एक दिन में कोरोना संक्रमण के तीन करोड़ सत्तर लाख नए मामले सामने आए हैं। हालांकि चीनी सरकार के आंकड़ों में इस दिन सिर्फ तीन हजार केस ही बताए गए हैं। कांग्रेस विधायक अनूप सिंह से ईडी ने 10 घंटे तक की पूछताछ। कैश कांड मामले में कांग्रेस विधायक अनूप सिंह से ईडी ने शनिवार को लंबी पूछताछ की है। ईडी ने लगभग 10 घंटे तक कैश कांड से जुड़े मामले में कांग्रेस विधायक से पूछताछ की। शनिवार को रात के करीब नौ बजकर बीस मिनट में अनूप ईडी दफ्तर से बाहर निकले।
बता दें, ईडी दफ्तर से बाहर निकलने के बाद अनूप सिंह ने बताया है कि उन्होंने ईडी को जांच में सहयोग किया। वे ईडी के शुक्रगुजार हैं कि वह सरकार गिराने की साजिश की पड़ताल कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि ईडी को मैंने पूरी जानकारी दी है। मैं भी जो बातें एक सौ चौंसठ के बयान में कोलकाता में दर्ज कराई थी, वो जानकारी ईडी को दी है। विधायक लोबिन हेम्ब्रम अपने सरकार के खिलाफ। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन सदन कामोबेश शांतिपूर्ण रही, लेकिन विधानसभा की कार्यवाही में भाग लेकर बाहर निकले Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने अपनी ही सरकार को लेकर एक सवाल पर जमकर भड़ास निकाली। उन्होंने कहा है कि सरकार जनता की उम्मीदों पर फेल साबित हो रही है। दरअसल उनसे सवाल किया गया कि Hemant सरकार के तीन साल पूरे होने पर कितना मार्क्स देंगे। इस सवाल पर सबसे बड़े सत्ताधारी दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने Hemant सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार को जनता की उम्मीद और आशंकाओं पर फेल बताते हुए कहा है कि तीन वर्षों में राज्य के लोगों को जो भरोसा और आस्था इस सरकार से थी वह पूरा नहीं हुआ। राज्य में जगह जमीन की लूट आज भी जारी है। कानून जिस जमीन को कोई छू नहीं सकता उस जमीन की भी लूट मची हुई है। क्रिसमस को लेकर तैयारियां तेज। प्रभु यीशु के जन्म का उत्सव क्रिसमस को लेकर धार्मिक अनुष्ठानों का दौर शुरू हो गया है। पवित्र रात के धार्मिक अनुष्ठान को लेकर अलग अलग चर्च में अलग अलग पादरी द्वारा धार्मिक अनुष्ठान संपन्न कराए गए हैं। बता दें, ईसाई समुदाय के लोग प्रभु यीशु की आराधना में जुट गए हैं। चर्च में पहुंचकर लोगों ने पूरे परिवार के साथ प्रभु यीशु की प्रार्थना की। अनुष्ठान कराने वाले पादरियों ने प्रभु यीशु के जन्म के उद्देश्य और उसके महत्व के बारे में बताया गया। ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण के लिए ज्ञापन। Jharkhand प्रदेश वैश्य मोर्चा की ओर से कमेटी की शनिवार को बैठक हुई। इसमें तीन प्रस्ताव पारित किए गए। ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण के मुद्दे पर सभी जनप्रतिनिधियों से आग्रह किया जाएगा कि वे केंद्र सरकार से नवी अनुसूची के तहत इसे पारित करवाने का प्रयास करें। बैठक की अध्यक्षता महेश्वर साहू एवं संचालन वीरेंद्र कुमार ने किया है। धन्यवाद।